Hello friends, welcome back to my channel in cooking with Rekha Pahariya. आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ kachchi haldi के अचार की यह बहुत ही हेल्दी रेसिपी। वैसे तो हल्दी के कई फ़ायदे हैं, लेकिन ख़ास तौर पर कैंसर और डायबिटीज़ के पेशेंट्स के लिए ये बहुत ही ज़्यादा बेनिफिशियल है। उसके अलावा जिन लोगों को अक्सर स्वेलिंग की, सूजन की प्रॉब्लम रहती है, उन लोगों को ये ज़रूर खाना चाहिए। इससे सूजन कम होने में काफ़ी फ़ायदा मिलता है। तो आइए अब बिना कोई देर किए सेहत से भरपूर इस kachchi haldi के अचार की रेसिपी को बनाना शुरू करते हैं। रेसिपी स्टार्ट करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर फर्स्ट टाइम आए हैं तो please subscribe my channel and press the bell icon. Kachchi haldi का अचार बनाने के लिए मैंने यहाँ पर ली है लगभग डेढ़ सौ ग्राम kachchi haldi और 50 ग्राम हरी मिर्च ली है। मैंने यहाँ पर फीकी वाली हरी मिर्च ली है, आप यहाँ पर तीखी वाली हरी मिर्च लें। सबसे पहले हम हल्दी को पिलर की हेल्प से छील लेंगे। आप चाहें तो चाकू की हेल्प से भी छील सकते हैं, जो आपकी चॉइस। आप हल्दी को छीलते टाइम हाथ में हैंड ग्लव्स का भी यूज़ कर सकते हैं, इससे कि आपके हाथ और आपके नेल्स पर हल्दी का कलर नहीं लगेगा, क्योंकि एक बार अगर हल्दी का कलर हाथ और नेल्स पर लग जाए तो आसानी से निकलता भी नहीं है। ये आपकी चॉइस है, अगर आप हैंड ग्लव्स पहनना चाहें तो। मैं आपको एक हल्दी छीलकर बता रही हूँ। ये देखिए, मैंने एक हल्दी को छील लिया है। इसी तरह से हमें सारी हल्दी को छीलना है। ये देखिए, मैंने सारी हल्दी को छील लिया है अच्छे से और इस मिर्च के भी आगे पीछे के डंठल काट लिए हैं। अब हल्दी को हम काट लेंगे। जो चाहे वो शेप दे सकते हैं आप। आप चाहे तो इस तरह से गोल कटिंग कर सकते हैं या फिर इस तरह से लंबाई में काट सकते हैं हल्दी को। मैं यहाँ पर लंबाई में काटूंगी सारी हल्दी को, क्योंकि मुझे ये कटिंग पसंद है। आप जो शेप देना चाहें वो दे सकते हैं। ये देखिए, इस तरह के लंबे लंबे और बिल्कुल पतले पतले पीस काटने हैं हमें। मिर्च को भी इस तरह से खड़ा ही काटना है, जिस तरह से हमने हल्दी को काटा है। मैंने यहाँ पर मोटी वाली मिर्च ली है जो कि थोड़ी फीकी आती है, इसलिए मैं इसे चार हिस्सों में कट कर रही हूँ। अगर आप बारीक वाली पतली हरी मिर्च लेते हैं तो उसे दो हिस्से में इस तरह से लंबाई में कट कर लें। ये देखिए, मैंने हल्दी और मिर्ची दोनों को लंबाई में अच्छे से कट कर लिया है। अब हम इसे हल्दी को टिश्यू पेपर से अच्छे से साफ कर लेंगे। सूती कपड़े से करेंगे तो आपका सूती कपड़ा पूरा ही ख़राब हो जाएगा, वेस्ट हो जाएगा, इसलिए आप इसे टिश्यू पेपर से अच्छे से पोंछ लें। उसके अलावा मैंने यहाँ पर लिया है ये एक छोटी चम्मच राई पीली वाली और एक छोटी चम्मच राई काली वाली और आधी चम्मच Kalonji ली है। ये देखिए, Kalonji ऐसी होती है, बिल्कुल ब्लैक कलर की छोटी छोटी आती है ये।
यहाँ पर मैंने पीली और Kali Rai, उसके अलावा Kalonji ली है। उसके अलावा मैंने यहाँ पर लिया है एक चम्मच जीरा, एक चम्मच सौंफ और एक चम्मच मेथी दाना। अब मैंने यहाँ पर एक एल्यूमिनियम की कढ़ाई गर्म होने के लिए रख दी है। हम कढ़ाई को बहुत ही अच्छे से गर्म करेंगे। उसके बाद हम जीरा, सौंफ और मेथी दाना को इसके अंदर ड्राई रोस्ट करेंगे, इससे कि इसका जो सारा जो सीलन होगी वो निकल जाएगी। इससे हमारे मसाले जल्दी से ख़राब नहीं होंगे, हमारा अचार अचार थोड़ा लॉन्ग टाइम चलेगा। ये देखिए, मुश्किल से एक से दो मिनट हमें इसे रोस्ट करना है। उसके बाद हम इसे जल्दी से एक प्लेट में निकाल लेंगे और इसे थोड़ा सा ठंडा होने देंगे। ये देखिए, अब हम इसे पाँच से दस मिनट के लिए ठंडा होने देंगे। उसके बाद हम इसे मिक्सर में मोटा मोटा थोड़ा दरदरा पीस लेंगे। देखिए, मैंने सेम कढ़ाई में वापस एक कटोरी तेल गर्म होने के लिए रख दिया है। ये मैंने रेगुलर ऑयल लिया है, रिफाइंड ऑयल। आप चाहें तो यहाँ पर सरसों का तेल भी ले सकते हैं। लोग अक्सर इसे सरसों के तेल में बनाना पसंद करते हैं, पर मैं यहाँ पर रेगुलर ऑयल ही यूज़ कर रही हूँ। अब हम ऑयल को बहुत ही अच्छे से गर्म होने देंगे। उसके बाद उसे पाँच से दस मिनट ठंडा करेंगे गैस बंद करके, और उसके बाद हम इसके अंदर राई, जीरा, Kalonji और ये एक तिहाई चम्मच हींग डाल देंगे। यहाँ पर मैंने गैस बंद कर दिया है। अब हम इसके अंदर सारे सूखे मसाले जैसे एक चम्मच Lal mirch powder, एक चम्मच नमक और एक चम्मच Amchur powder. उसके अलावा यहाँ पर मैंने जो मसाले अभी हमने दरदरे पीसे थे वो लिए हैं। हम सब मसालों को इसके अंदर डाल देंगे और साथ ही हम इसके अंदर ये hari mirch और haldi को भी डाल देंगे। haldi को मैंने इस तरह से टिश्यू पेपर से पोंछ लिया था, हल्का हल्का, हल्के हाथों से बिल्कुल, ताकि इसके अंदर जितना भी नमी हो वो निकल जाए। थोड़ा सा पानी आ जाता है haldi को काटने के बाद, बहुत ही हल्का सा। उसके लिए आप चाहे तो इसे टिश्यू पेपर पर रख कर फैन के नीचे भी रख सकते हैं पंद्रह बीस मिनट या आधे घंटे के लिए। इससे भी इसका सारा पानी जो है एक्सेस वाटर वो निकल जाएगा। अब जब तक हमारा अचार पूरी तरह से ठंडा ना हो जाए, हम अचार को इसी कढ़ाई में रहने देंगे। ये देखिए, अब हमारा अचार बिल्कुल ठंडा हो चुका है। आप अचार को भरने के लिए कांच की बरनी का ही यूज़ करें। अगर आप अपने अचार को लॉन्ग टाइम के लिए प्रिजर्व करना चाहते हैं तो थोड़ा सा ऑयल की क्वांटिटी और बढ़ा दें। अब हम हमारे अचार को एक कांच की बरनी में भरकर उसके ऊपर सूती कपड़ा बांधकर अच्छे से टाइट धूप में रख देंगे, जैसा कि मैंने स्क्रीन पर कॉर्नर पर शो किया है। इससे कि हमारे अचार की जो भी नमी होगी वो निकल जाएगी। हम इसे सिर्फ दो दिन के लिए तेज़ धूप में रखेंगे, क्योंकि हमने मसालों को ऑलरेडी ड्राई रोस्ट किया था, वरना इसे तीन से चार दिन के लिए तेज़ धूप में रखा जाता है।
दो दिन बाद हम अचार के ऊपर से सूती कपड़ा हटाकर उसके ऊपर टाइट ढक्कन लगाकर रख देंगे। और जब भी अचार का यूज़ करें, आप जहाँ तक हो सके लकड़ी के चम्मच का ही यूज़ करें, इससे कि ये जल्दी से ख़राब नहीं होगा। आप देख सकते हैं दो दिन बाद हमारा अचार बनकर बिल्कुल रेडी है। ये कितना शानदार लग रहा है और ये खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी होता है और सेहत के लिए तो बहुत ही ज़्यादा हेल्दी होता है। तो प्लीज़ आप मेरे इस रेसिपी को ज़रूर ज़रूर से ट्राई कीजिएगा और आपको मेरी ये रेसिपी कैसी लगी कमेंट बॉक्स में मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अगर आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ आप मेरे इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। Please, it's my request. मैं आपके लिए इसी तरह की अच्छी अच्छी हेल्दी रेसिपीज़ लेकर आती रहूँगी। बहुत जल्द मिलती हूँ आपसे अगली रेसिपी के साथ। Thank you.